नमस्कार दोस्तों, मैं रेनू आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि मासिक धर्म में हमें शिवरात्रि का व्रत कैसे करना है, व्रत करना है या नहीं करना है, पूजा करनी है या नहीं करनी है, क्या हमें व्रत का फल मिलेगा। तो आज यही सब सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि महाशिवरात्रि का पर्व आने वाला है और इस दिन का हम सभी भक्तजन पूरी साल भर बड़ी ही बेसब्री से इंतज़ार करते हैं। यह दिन भगवान भोलेनाथ को समर्पित होता है और देवों के देव महादेव इतने भोले होते हैं कि अपने हर भक्त की फरियाद सुनते हैं, इसीलिए भक्तजन भी उन्हें मनाने की हर संभव कोशिश करते हैं। महाशिवरात्रि का दिन भगवान भोलेनाथ को मनाने के लिए बहुत ही उत्तम होता है। इस दिन छोटे बड़े, लड़की लड़कियां, विवाहित अविवाहित सभी इस दिन व्रत करते हैं, पूजा पाठ कर भगवान भोलेनाथ को मनाने की पूरी कोशिश करते हैं ताकि उनकी मनोकामनाएं पूर्ण हो सकें। इसी के साथ हम लड़कियों और महिलाओं में इस व्रत को लेकर बहुत ही श्रद्धा होती है। हम हर तरह से भगवान भोलेनाथ को मनाने का प्रयास करती हैं, पूरी विधि विधान से महाशिवरात्रि पर्व की पूजा आराधना कर बड़े ही हर्षोल्लास के साथ इस पर्व को मनाती हैं। लेकिन महिलाओं की परेशानी इस व्रत में बाधा डाल देती है, जैसे कि मासिक धर्म। अगर व्रत के समय पर हमें मासिक धर्म हो जाता है तो हमारे मन में अनेकों सवाल उठते हैं कि क्या हमें अब व्रत करना चाहिए, क्या हमारी पूजा सफल होगी, क्या नहीं होगी, क्या हमें इसका फल मिलेगा। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि मासिक धर्म में पूजा करना निषेध क्यों बताया गया है। हमारे धर्मशास्त्रों के अनुसार मासिक धर्म के ये पाँच दिन हमें पूजा पाठ नहीं करनी चाहिए। पूजा पाठ तो दूर, हमें पूजा पाठ की किसी वस्तु को छूना भी नहीं चाहिए। यहाँ तक कि अगर कोई पूजा पाठ कर रहा है तो हमें वहाँ से भी नहीं गुजरना चाहिए, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि इन पाँच दिनों में हमारे अंदर इतनी नेगेटिविटी हो जाती है, इतनी नकारात्मक ऊर्जा उत्पन्न हो जाती है जो कि किसी भी पावन कार्य को, पवित्र कार्य को अशुद्ध कर देती है। इसलिए धर्मशास्त्र में बताया गया है कि मासिक धर्म के पाँच दिनों में हमें पूजा पाठ से दूर रहना चाहिए। पूजा पाठ के दिनों को वर्जित बताया गया है। पुराने ज़माने में तो ऐसे समय के लिए महिलाओं और लड़कियों को एक अलग कमरे में रखा जाता था ताकि उनकी परछाई भी किसी पर न पड़ सके। उन्हें घर में और रसोई घर से दूर रखा जाता था, यहाँ तक कि वे किसी के पैर भी नहीं छू सकती थीं। तो भगवान की पूजा पाठ तो बहुत दूर की बात है। तो धर्मशास्त्रों की अगर माने तो मासिक धर्म में हमें पूजा पाठ नहीं करनी चाहिए। इसका एक कारण यह भी हो सकता है कि कई महिलाओं को मासिक धर्म में बहुत अधिक पीड़ा होती है, उन्हें बहुत ही असहनीय दर्द होता है और जब हमारे शरीर में पीड़ा होगी, हमें दर्द होगा, तो किसी काम में हमारा मन ही नहीं लगेगा। तो हम पूजा पाठ कैसे करेंगे जब हमारा ध्यान ही नहीं होगा भगवान में, तो उस पूजा पाठ को करने से ही क्या फ़ायदा, क्योंकि भगवान तो श्रद्धा के भूखे होते हैं। जब हम पूरी श्रद्धा भाव से उनकी पूजा अर्चना करते हैं तो वो उसी से ही प्रसन्न हो जाते हैं। तो ऐसे समय में पीड़ा होती है तो पूजा पाठ करने का कोई मतलब नहीं होता है। लेकिन अगर आपको ऐसे समय में कोई पीड़ा, कोई असहनीय दर्द नहीं होता है और आप भगवान की भक्ति में अपना पूरा ध्यान लगा सकती हैं, तो आप ऐसे में व्रत कर सकती हैं, लेकिन आप पूजा नहीं कर सकती। यहाँ तक कि आपको पूजा की किसी भी चीज़ को छूना भी नहीं चाहिए। अगर व्रत के समय पर ही आपका मासिक धर्म आ जाता है और आप व्रत को करना चाहती हैं, व्रत का फल पाना चाहती हैं, तो आप व्रत कर सकती हैं, लेकिन आपको पूजा नहीं करनी है, क्योंकि ये कोई हमारे हाथ की बात नहीं है। यह तो प्रकृति का नियम है जिसे हम रोक नहीं सकते और ना ही कोई और रोक सकता है। तो इसमें हमारी कोई गलती नहीं है, तो ऐसा नहीं है, आप व्रत कर सकती हैं, लेकिन आपको पूजा नहीं करनी है। अगर ऐसा होता है कि आप सुबह की पूजा कर लेती हैं और उसके बाद आपको मासिक धर्म आता है, तो आप पूरे दिन व्रत कर सकते हैं, लेकिन आपको शाम की पूजा नहीं करनी है। शाम की पूजा आप अपने परिवार के किसी भी सदस्य से करा सकते हैं। जैसे अगर आप विवाहित हैं तो आप अपने पति से शाम की पूजा करा सकती हैं, या फिर आपके बच्चे बड़े हैं तो आप बच्चों से भी शाम की पूजा करा सकती हैं। ऐसे में आपका व्रत पूरा माना जाएगा, वह खंडित नहीं माना जाएगा। आपको आपके व्रत का पूर्ण फल प्राप्त होगा।
और अगर आपको शिवरात्रि से पहले या फिर कोई भी अन्य व्रत उससे पहले आपको मासिक धर्म आ जाता है, आपको कोई भी पीड़ा नहीं हो रही है, कोई भी दर्द नहीं है, आप अपना पूरा मन भगवान की भक्ति में लगा सकती हैं। तो ऐसे में भी आप नहा धोकर स्वच्छ होकर व्रत का संकल्प लेकर व्रत कर सकती हैं। लेकिन यहाँ भी आपको उसी बात का ध्यान रखना है कि आपको पूजा नहीं करनी है, आपको मंदिर में नहीं जाना है, पूजा की किसी सामग्री को हाथ नहीं लगाना है, भोग नहीं लगाना है। बस आप मानसिक रूप से पूजा कर सकती हैं, अर्थात आप मन ही मन भगवान को याद कर अपना पूरा दिन का व्रत कर सकते हैं, लेकिन आपको पूजा नहीं करनी है। पूजा आप अपने घर के किसी भी सदस्य से करा सकते हैं। तो इस तरह से अगर आप व्रत करते हैं, मन ही मन भगवान को याद करते हैं, तो आपका व्रत पूरा माना जाता है, वह खंडित नहीं माना जाता है और आपकी जो भी मनोकामना होती है वो पूर्ण अवश्य होगी, क्योंकि आपका व्रत का फल आपको अवश्य मिलेगा। तो इसी तरह से कोई भी व्रत हो, अगर ऐसे टाइम पर आपको मासिक धर्म आ जाता है तो आप व्रत कर सकते हैं, बस आपको पूजा नहीं करनी है, क्योंकि कुछ व्रत तो ऐसे होते हैं जिन्हें हम साल भर करते हैं, वो अगर एक बार को छूट भी जाएं तो कुछ नहीं होता है। लेकिन कुछ व्रत ऐसे होते हैं जिन्हें छोड़ना नहीं होता है, जो साल में सिर्फ एक बार आते हैं, जैसे कि करवा चौथ का व्रत है, तीज का व्रत है, जन्माष्टमी, शिवरात्रि, ये कुछ व्रत ऐसे होते हैं जो साल में एक बार आते हैं, तो इन्हें हम छोड़ नहीं सकते हैं। तो आप इन व्रतों को कर सकते हैं, बस आपको पूजा नहीं करनी है। इसी तरह से कुछ व्रत होते हैं जो हमारी मन्नत के आधार पर हम रखते हैं, उनकी हमने मन्नत मांगी होती है, उनका हमने संकल्प लिया होता है, जैसे सोलह सोमवार के व्रत हैं और भी व्रत होते हैं जिनकी आपने मन्नत मांगी है, तो उन व्रतों को भी बीच में छोड़ना गलत होता है। तो ऐसे में आप उन सभी व्रतों को कर सकते हैं, बस आपको इसी बात का ध्यान रखना है कि आपको पूजा नहीं करनी है। पूजा आप अपने घर के किसी भी सदस्य से करा लें, ऐसे में आपका व्रत पूरा माना जाएगा, वो खंडित नहीं होगा और आपको आपके व्रत का पूरा फल मिलेगा। आपकी जो भी मनोकामना होगी वो अवश्य पूरी होगी। तो इसी तरह से आपका कोई भी व्रत है, अगर आप व्रत करने में सक्षम हैं तो आप व्रत कर सकते हैं और अपनी मन ही मन भगवान को याद कर मानसिक पूजा कर सकते हैं। आपका व्रत ज़रूर पूर्ण होगा। लेकिन अगर आपके शरीर में पीड़ा होती है, दर्द होता है, तो आप कोशिश करें कि आप ऐसे में व्रत ना करें। भगवान सब समझते हैं, भगवान तो भक्ति के भूखे हैं, वे कभी नहीं चाहते कि उनका भक्त पीड़ा में रहे। और ऐसे में व्रत करने का फ़ायदा भी नहीं होता है कि जब आपका मन ही नहीं लगेगा पूजा में तो ऐसी पूजा का कोई फ़ायदा नहीं।
तो अगर आप व्रत करने में सक्षम हैं तो आप मासिक धर्म में व्रत कर सकते हैं, बस आपको पूजा नहीं करनी है। और आप सक्षम नहीं हैं तो आप व्रत ना करें, इससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। भगवान सब देखते हैं, सब जानते हैं कि इसमें हमारी कोई गलती नहीं है। यह तो प्रकृति का नियम है, यह तो होना ही है, इसे हम या आप कोई भी नहीं रोक सकता है। तो आशा करती हूँ आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मैं मिलूंगी ऐसी ही नेक्स्ट वीडियो में। भगवान भोलेनाथ आपकी समस्त मनोकामनाएं पूर्ण करें। तो बोलिए ओम नमः शिवाय।